Concept of health and disease and concept of holistic health. स्वास्थ्य एक शब्द है, टर्म्स है, जिसको हम लोग दैनिक जीवन में या अपने आप जिसको जो कोर्स आप कर रहे हैं उसमें हम लोग इस शब्द का उपयोग करते हैं बार बार। स्वास्थ्य से आशय इसी को अंग्रेजी में हेल्थ टर्म दिया गया है। हम लोग इस शब्द का पर जब विचार करते हैं, इस शब्द के बारे में जब सोचते हैं, तो हमारे मन में जो अवधारणा, जो कॉन्सेप्ट आता है वो ये आता है कि यदि हमारे शरीर में कोई रोग नहीं है, हमारा शरीर डिजीज फ्री है, रोग रहित है, तो हम स्वस्थ हैं। इस तरह की धारणा हमारी होती है कि शरीर की बनावट ठीक है, शरीर में कोई विकलांगता नहीं है, शरीर निरोगी है, कोई रोग, ऐसा कोई रोग नहीं है, तो शरीर स्वस्थ है। परंतु यदि आप स्वास्थ्य को व्यापक रूप से सोचेंगे, स्वास्थ्य के के विभिन्न पक्षों को, स्वास्थ्य के विभिन्न डोमेन को देखेंगे, तो आजकल हमारा जो शरीर है, इस शरीर शारीरिक स्वास्थ्य यानी फिजिकल हेल्थ के अलावा के ऊपर मानसिक स्वास्थ्य है, हमारा सामाजिक स्वास्थ्य है, कहीं-कहीं आध्यात्मिक स्वास्थ्य की भी चर्चा की जाती है। ये सारे क्या है? ये हमारे स्वास्थ्य के विभिन्न आयाम हैं, विभिन्न पक्ष हैं। अभी तक हम लोगों ने या हमारे जो सिस्टम है, जो तंत्र है, वहाँ पे अधिकतम जो आ, आ, क्या कहें महत्ता जो दी जाती है वो शारीरिक स्वास्थ्य को ही दी जाती है। कहीं आप किसी हेल्थ केयर सेंटर में, किसी हॉस्पिटल्स में जाएँगे तो अलग-अलग डिपार्टमेंट वहाँ पे आपको मिलेगा। ये क्या है तो डर्मेटोलॉजी है, स्किन रोग का चिकित्सा करता है। दूसरा डिपार्टमेंट क्या है, कार्डियोलॉजी है, ये हृदय से संबंधित रोगों का उपचार करता है। तीसरा क्या है तो पल्मोनोलॉजी है, ये हमारी चेस्ट और लंग से रिलेटेड रो, रोग का इलाज करता है। दूसरा डिपार्ट नेफ्रोलॉजी है, न्यूरोलॉजी है, अलग अलग।
ऑर्थोपेडिक्स डिपार्टमेंट है, इस तरह से अलग अलग डिपार्टमेंट है। ये हमारे क्या है, शरीर के विभिन्न अवयव है, विभिन्न अंग अवयव है और इसके उपचार के लिए अलग अलग डिपार्टमेंट सेक्शन बने होते हैं। कुछ हॉस्पिटल्स में आपको डिपार्टमेंट ऑफ साइकियाट्री भी दिखेगा, मनोरोग का चिकित्सा, मनोरोग का उपचार, मानसिक रोगों का उपचार। तो शरीर जो है ये स्थूल है, यानी ये ग्रॉस है, और जो हमारा मन है वो तुलनात्मक रूप से सूक्ष्म है। अगर हम शरीर से उसकी तुलना करें, अपने मन की, अपने इंद्रियों की, अपने विचार की, चिंतन की, तो ये क्या है, तुलनात्मक रूप से सूक्ष्म है, सबटल है। इसलिए जो चीज़ स्थूल है, जो चीज़ दिखाई देता है, जिस चीज़ को हम महसूस कर सकते हैं आसानी से, उन चीज़ों को महत्ता विज्ञान जो है वो अधिक महत्ता देता है। और विज्ञान तो साक्ष्य के आधार पर एविडेंस बेस्ड नॉलेज है। तो शरीर से संबंधित जो विकार होते हैं, जो रोग होते हैं, इन रोगों के उपचार पे जितना ज़्यादा महत्ता इनको दी गई, उतनी महत्ता जो है मानसिक रोगों को, जो मेंटल डिजीजेज हैं या साइकिक डिस्टर्बेंसेस होते हैं, उसको उतनी महत्ता नहीं मिल पाई है जितनी उसको मिलना चाहिए। क्योंकि ये जो हमारा शरीर और मन है, ये दोनों हमारे अस्तित्व के दो पक्ष हैं। हमारा जो पूरा अस्तित्व है, जो टोटल एग्जिस्टेंस है, उसमें केवल बॉडी हम लोग जानते हैं। आप भी इस चीज को भली भांति जानते होंगे कि जो हमारा अस्तित्व किस चीज से बना हुआ है। हमारा अस्तित्व केवल हमारे शरीर से ही नहीं है, हमारा अस्तित्व शरीर के बियॉन्ड भी है, शरीर के परे भी कुछ चीजें हैं जो हमारे अस्तित्व को प्रभावित करता है, जैसे हमारी इंद्रिय है, हमारा मन है। अगर योग दर्शन के आधार पे हम लोग विचार करें तो इसमें हमारी बुद्धि है, अहंकार है, आत्मा है, ये सब क्या है, हमारे एग्जिस्टेंस के डिफरेंट कंपोनेंट्स हैं। हमारा जो अस्तित्व है इन सबसे मिलके बना हुआ है। तो हमें हम हम लोग शरीर पे विशेष ध्यान देते हैं और देना भी चाहिए, शरीर पे विशेष ध्यान देना चाहिए, क्योंकि शरीर जो है ये इसी के माध्यम से कोई भी क्रिया, कोई भी कर्म हम लोग कर पाते हैं।
लेकिन उन क्रियाओं, उन कर्म की जो आइडियोलॉजी है, जो आइडिया है, जो विचार है, जो उसकी अवधारणा है, वो अवधारणा कहाँ बनता है? वो अवधारणा हमारे मन में बनता है। आप देखेंगे कि कोई भी आर्किटेक्ट, कोई भी बिल्डिंग, कोई भी स्ट्रक्चर बनाने से पहले वो एक जो मैप है, जो उसका स्ट्रक्चर है, वो हमारे मन में पहले ही बन चुका होता है। जो स्ट्रक्चर बाद में ज़मीन पे आकार लेगा, वो हमारे मन में पहले ही आकार ले चुका होता है। तो ये क्या है? ये सूक्ष्म जगत में हम कह सकते हैं कि स्थूल जगत में जो एक तरह से फ़िज़िकल वर्ल्ड है, फ़िज़िकल वर्ल्ड में जो घटनाएँ, जो कुछ भी घट रही है, हम इस आधार पे कह सकते हैं कि वो घटनाएँ सूक्ष्म जगत में घट चुकी होगी, पहले ही हो चुकी होगी। अब वो क्या है, स्थूल जगत में वो आकार ले रहा है, वो शेप ले रहा है। तो हमारा जो अस्तित्व है वो इस तरह से बना है। हम चूँकि स्वास्थ्य की अवधारणा के बारे में पढ़ रहे हैं, तो स्वास्थ्य के बारे में योग इस तरह से, योग जो योग दर्शन है उसमें अलग-अलग, चाहे सांख्य दर्शन है, योग दर्शन है, उसमें आप देखेंगे कि हमारे अस्तित्व को इसी तरह से बताया गया है कि हमारा शरीर जो है इसमें पंचतत्व है, पंच महाभूत है, इससे बना हुआ है। पंच महाभूत के कुछ सूक्ष्म पंचभूत जो है उसके कुछ सूक्ष्म गुण भी होते हैं, जैसे जल का रस है, पृथ्वी का गंध है, उसी तरह से अलग-अलग जो भूत हैं उनके अलग-अलग तन्मात्राएँ भी बताई गई है। तो ये सब इस तरह से जो है ये हमारी क्या है, दार्शनिक विश्लेषण, दार्शनिक अवधारणा है शरीर के बारे में। आधुनिक चिकित्सा विज्ञान जो है या आधुनिक विज्ञान, वो अपने तरीके से उनके अपने सिद्धांत है, वो अपने तरीके से उसका विश्लेषण परिभाषित उसको करता है। जैसे कि आप लोगों ने शरीर रचना विज्ञान, शरीर क्रिया विज्ञान पढ़ा होगा, तो उसमें आपने पढ़ा होगा कि हमारा शरीर जो है ये मॉलिक्यूलर लेवल से लेके और सिस्टम लेवल तक, ऑर्गन से लेके सिस्टम लेवल तक डेवलप है। मॉलिक्यूलर लेवल पे इसमें कार्बन है, हाइड्रोजन है, ऑक्सीजन है, ये मुख्य मौलिक तत्व है। इसके अलावा इसमें और भी तत्व हैं जो अपेक्षाकृत कम मात्रा में होते हैं, जैसे नाइट्रोजन है, ऑक्सीजन है, या और और जो हम लोग जानते हैं बहुत सारे तत्व हैं। ये मॉलिक्यूलर लेवल पे ये चीजें हैं। ये मॉलिक्यूल्स आपस में जुड़ के इकट्ठा होके जो है ये कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, वसा, विटामिन, खनिज लवण, ये सब जो है का संगठन जो है वो कोशिकाओं का, को निर्मित करता है। कोशिकाओं के समूह को ऊतक कहते हैं। ऊतक का एक निश्चित, ऊतक जो है वो एक निश्चित आकार, आकृति बनाती है जो किसी विशेष कार्य को संपादित करता है, उसको अंग कहा जाता है। और कुछ अंग आपस में संगठित होके एक विशेष कार्य को पूर्ण करता है तो उसको हम तंत्र कहते हैं। जैसे पाचन की क्रिया को पूर्ण करने के लिए पाचन तंत्र है, श्वसन की क्रिया को पूर्ण करने के लिए श्वसन तंत्र है। उसी तरह रक्त संचार को समुचित रखने के लिए संचालित करने वाले जो तंत्र है वो रक्त परिसंचरण तंत्र है। तो इस तरह से ये तंत्र और तंत्र से जो है विभिन्न तंत्रों का संगठन हमारा शरीर है। तो इस तरह से इसको शरीर को बताया गया है कि शरीर की का निर्माण इस तरह से होता है, मॉलिक्यूलर लेवल से लेके ऑर्गन लेवल और ऑर्गन से सिस्टम लेवल तक बना हुआ है। तो स्वास्थ्य जो है इन सभी पक्षों, अगर हम आ, स्वास्थ्य का एक परिभाषा, आ, एक इसका एक डेफिनेशन को समझना चाहें तो दुनिया में एक संगठन है जो डब्ल्यू एच ओ के नाम से जाना जाता है, वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन, विश्व स्वास्थ्य संगठन, जो संयुक्त राष्ट्र की एक अंग है, विश्व स्वास्थ्य संगठन। ये विश्व स्वास्थ्य संगठन जो है ये संपूर्ण विश्व में स्वास्थ्य से संबंधित अलग-अलग आंकड़े, अलग-अलग सर्वेक्षण, अलग-अलग जो है आ, ये अपना स्वास्थ्य से संबंधित विभिन्न पक्षों पे अपना काम करती है। अपने जो इनके जो प्रकाशन है वो भी होते हैं, जो पब्लिकेशन है, इनके रिसर्च होते हैं। डब्ल्यू एच ओ ने स्वास्थ्य की एक परिभाषा बनाने की कोशिश की है, बनाई है स्वास्थ्य की परिभाषा। और उस स्वास्थ्य की परिभाषा में डब्ल्यू एच ओ बताते हैं कि स्वास्थ्य मात्र रोगों की अनुपस्थिति या शरीर के अंगों की विकृति की अनुपस्थिति मात्र नहीं है। तो स्वास्थ्य क्या है? स्वास्थ्य शारीरिक, मानसिक एवं सामाजिक रूप से पूर्ण अवस्था है। तब उन्होंने जो इंग्लिश में इसकी परिभाषा, मैंने तो हिंदी में इसको ट्रांसलेट करके आपको बताया, इंग्लिश में उन्होंने बताया है कि health is a complete state of physical, mental and social wellbeing, not merely the absence of disease और इन्फर्मिटी।
इसका अर्थ यही है कि स्वास्थ्य केवल रोग और विकलांगता, शारीरिक अपूर्णता की कमी मात्र नहीं है, यह संपूर्ण रूप से शारीरिक, मानसिक एवं सामाजिक रूप से स्वस्थ स्थिति को स्वास्थ्य उन्होंने बताया है। तो इसमें भी उन्होंने शारीरिक, मानसिक और सामाजिक तीनों पहलुओं को रखा है। शारीरिक पहलू के बारे में तो हमने अभी चर्चा की हम लोगों ने कि हमारी शरीर के विभिन्न घटक क्या हैं। इन घटकों के बीच में एक स्व एक स्वस्थ तालमेल होना बहुत आवश्यक है। अगर वो तालमेल में कहीं कमी आ जाए तो वो उसको भी रोग के नाम से जाना जाता है। तो अगर वो तालमेल सही है तो उस स्थिति को हम होम्योस्टेसिस बोलते हैं, साम्यावस्था है, होम्योस्टैटिस स्टैटिक कंडीशन में है बॉडी। और होम्योस्टेसिस का डिस्टर्ब हो जाना, साम्यावस्था का बिगड़ जाना, यही क्या है, एक तरह से रोग है, बीमारी है। तो साम्यावस्था को कैसे बनाए रखा जाए, इसके बारे में आपने आ, कई लेक्चर भी आपने सुना होगा कि हम स्वस्थ कैसे रहें, इसके लिए हमें क्या-क्या व्यवस्था या विधान या दिनचर्या अपनानी चाहिए। इसको हम लोग बाद में इस पे भी कुछ बात करेंगे। अभी हम लोग जो बात कर रहे हैं स्वास्थ्य के बारे में, सो स्वास्थ्य को डब्ल्यू एच ओ ने के तीन आयाम बताए, एक शारीरिक आयाम, दूसरा मानसिक आयाम और तीसरा सामाजिक आयाम। शारीरिक आयाम से हम ये समझते हैं कि हमारा शरीर अगर ठीक-ठीक सही-सही सारे अंग अगर अपने आ, एक तरह से आ, जितने भी हमारे शरीर के सिस्टम हैं और ऑर्गन्स हैं, वो अगर प्रॉपर वर्क कर रहा है, प्रॉपर फंक्शनिंग है उसकी, ठीक-ठीक काम कर रहा है और उसके बीच में एक स्वस्थ तालमेल है, समन्वय है, तो उसको क्या कहेंगे? शारीरिक स्वास्थ्य, शरीर स्वस्थ है ऐसा बोलेंगे। मानसिक स्वास्थ्य क्या है? मानसिक स्वास्थ्य का मतलब है कि हम अपने, हमारा जो आ, स्मृति है, हमारी जो मेमोरी है, हमारा जो जजमेंट है, निर्णय लेने की क्षमता जो है, या हमारा जो कॉग्निशन है, संज्ञान है, हमारे जो समझने की क्षमता है, जो परसेप्शन और कॉग्निशन है, ये सब चीज़ अगर प्रॉपर है, ठीक है, और हमारा आ, तो हम क्या बोलेंगे, हम मानसिक रूप से स्वस्थ हैं। हमें कैसा आ, आ, ये हमने कुछ चीज़ें बताई, मेमोरी है, परसेप्शन है, कॉग्निशन है, हमारा जजमेंट है, हमारा self concept, self confidence, self esteem, ये सब उच्च अवस्था में है तो हम मानसिक रूप से स्वस्थ हैं। और सामाजिक रूप से स्वस्थ होने का क्या आशय है? सामाजिक रूप से स्वस्थ होने का आशय यहाँ पे ये है कि हमारा जो इंटर, एक होता है इंटरपर्सनल रिलेशनशिप और एक होता है intra personal relationship. Intra personal relationship का मतलब होता है कि आप अंतर वैयक्तिक जो संबंध है और एक है अंतरा वैयक्तिक संबंध। एक स्वयं आप अपने आप को कितना नियंत्रित रखते हैं, कितना जो है समुचित तरीके से आप अपने सामर्थ्य का उपयोग करते हैं। आपके अंदर में जो प्रकृति ने जो कुछ भी कैपेबिलिटी, कैपेसिटी दिया है, उस कैपेबिलिटी, उस कैपेसिटी, उस क्षमता का आप कैसे यूटिलाइज करते हैं, किस तरह से आप उसका उपयोग करते हैं, ये क्या है आपका इंट्रा पर्सनल रिलेशनशिप। मतलब जो इंट्रा मतलब विदिन, आप अपने मन का, इंद्रिय का, मन का, बुद्धि का, <clears throat> ये सब का समुचित उपयोग कर पा रहे हैं कि नहीं कर पा रहे हैं। एक होता है इंटरपर्सनल रिलेशनशिप विदिन, मतलब आपका इंटरेक्शन, आपका बिहेवियर, इंटरेक्शन, आपका रिस्पॉन्स ये कैसा है दूसरे के प्रति। आपकी फैमिली है, आपके नेबर है, आस पड़ोस के लोग हैं, आपके रिलेशन के लोग हैं, उनके साथ आपका जो अंतर संबंध है, जो आपके रिलेशन है, आपका इंटरेक्शन, आपका संवाद है, आपका व्यवहार है, आपके उन लोगों के प्रति जो रिस्पॉन्स है, इमो, ये सब क्या है, ये सब हमारा सामाजिक स्वास्थ्य को तय करता है। तो <clears throat> ये चीजें, ये पक्ष जो है, सारे पक्ष मजबूत होनी चाहिए। हमारा शारीरिक पक्ष भी उत्तम होना चाहिए, मानसिक पक्ष भी उत्तम होना चाहिए, सामाजिक पक्ष भी उत्तम होना चाहिए, और हमारे शरीर में कोई रोग नहीं हो और ना ही कोई शारीरिक अक्षमता हो, तो ऐसी स्थिति को क्या कहेंगे? डब्ल्यू एच ओ के विश्व स्वास्थ्य संगठन के अनुसार ऐसी पर, ऐ-, ऐसे स्टेट, ऐसी अवस्था स्वास्थ्य कहलाएगी, आप स्वस्थ कहलाएँगे। अब इन पहलुओं पे अगर आप अपने आप को तौलें, अपने आप को आ, अगर देखें, तो आप पाएँगे कि बहुत ही बिरले कोई है जो इन सभी पक्षों पे खड़े उतरते हैं।
कम से कम कहीं ना कहीं हमारे अंदर जो है कुछ न कुछ, चाहे शारीरिक स्तर पे हो या मानसिक स्तर पे हो या सामाजिक स्तर पे हो, कुछ न कुछ कमियाँ, कुछ न कुछ त्रुटियाँ, ये सब चीज़ें होती है। और हम अपने आप को या इस कसौटी पे, इस क्राइटेरिया पे हम लोग अपने आप को खड़े नहीं पाते हैं। पूर्ण स्वास्थ्य की अवस्था, ये जो डब्ल्यू एच ओ ने जो परिभाषा दिया है। अब हम लोग चलते हैं, ये तो आधुनिक विज्ञान के बारे में हमने बात की कि जो मॉडर्न साइंस है उसमें इस तरह से स्वास्थ्य को परिभाषित करने की कोशिश की गई है। अब हम लोग थोड़ा सा प्राचीनतम ज्ञान विज्ञान की जो पद्धति है उसके आधार पे स्वास्थ्य का विश्लेषण करते हैं। सबसे पहले हमारे भारतीय ज्ञान विज्ञान पद्धति में एक आयुर्विज्ञान है जिसको आयुर्वेद कहा गया है। आयुर्वेद के नाम से हम लोग जानते हैं। ये भी दुनिया की प्राचीनतम क्या है, हेल्थ साइंस है एक तरह से, जिसको जीवन विज्ञान कह सकते हैं। आयुर्वेद, जो आयु का नॉलेज हो, विजडम हो, एक तरह से आ, जो हमारा एज है, हमारा जो लाइफ है, इसका विज्ञान है वो आयुर्विज्ञान, आयुर्वेद। आयुर्वेद <clears throat> प्राचीनतम ज्ञान विज्ञान है। और इस आयुर्वेद की विशेषता क्या है, अगर आयुर्वेद की तुलना हम लोग अगर आज के आधुनिक विज्ञान से करें तो आधुनिक जो चिकित्सा विज्ञान है वो भी अपने आप में महत्वपूर्ण है, उपयोगी है, बहुत ही उपयोगी है। लेकिन आयुर्वेद की विशेषता ये है कि आयुर्वेद का जो उद्देश्य आयुर्वेद के ग्रंथों में आयुर्वेद के ऋषियों ने, आचार्यों ने बताया है, वो ये बताया है कि स्वस्थस्य स्वास्थ्य रक्षणम आतुरस्य विकार प्रशमनम च। ऐसा एक श्लोक आता है आयुर्वेद के ग्रंथों में, वो आयुर्वेद के उद्देश्य को बताता है। आयुर्वेद के एम, टारगेट, उद्देश्य क्या है। स्वस्थस्य स्वास्थ्य रक्षणम मतलब the priority of Ayurveda is to preserve the health of healthy person. Now उसके बाद जो है आतुरस्य विकार प्रशमनम च। अगर कोई व्यक्ति रोगी है, बीमार है, तो उसका उपचार भी करेंगे, लेकिन पहले क्या करेंगे, पहले जो व्यक्ति स्वस्थ है उसकी स्वास्थ्य की रक्षा करेंगे।
अब आप कहेंगे इसमें क्या विशेषता है? इसमें विशेषता ये है, इसमें प्रिवेंशन पे बहुत ज़्यादा बल दिया गया है। प्रिवेंशन एंड प्रमोशन, हेल्थ का प्रिवेंशन, हेल्थ का promotion. Prevention means prevention from the disease and promotion of health. स्वास्थ्य संरक्षण और स्वास्थ्य संवर्धन, ये दो पक्ष है जो बहुत ही गहराई से आयुर्वेद के ग्रंथों में इस पे विचार किया गया है और इसके बारे में इसको कैसे आ, हम अपने स्वास्थ्य का अभिवर्धन करें, स्वास्थ्य का बचाव करें, इस पे बहुत बल दिया गया है। और ये सारे जो पक्ष है इसको आयुर्वेद के ग्रंथों में इसका बहुत ही विशद वर्णन किया गया है। आपने सुना होगा आयुर्वेद के में एक आ, अष्टांग हृदय नाम की एक ग्रंथ है जो ऋषि वाग्भट ने इस पे का इसको लिखा है, इस आ, उनकी रचना है। इस अष्टांग हृदय में, अष्टांग हृदयम में विशेष रूप से जो है स्वस्थ वृत्त की चर्चा की है। स्वस्थ वृत्त मतलब इसको हेल्थ एंड हाइजीन आप अंग्रेजी में अगर ट्रांसलेट करें तो इस तरह से इसको कर सकते हैं, हेल्थ एंड हाइजीन। स्वस्थ वृत्त के बारे में उन्होंने विस्तार से वर्णन किया है और उनमें उन्होंने तीन पक्षों को बताया है, दिनचर्या, डे डे रिजीम, रात्रिचर्या, नाइट रिजीम, और दूसरा उन्होंने तीसरा जो है वो ऋतुचर्या, सीजनल रिजीम। हमारी दिनचर्या कैसी हो, हमारी रात्रिचर्या कैसी हो और हमारी ऋतुचर्या कैसी हो। दिनचर्या मतलब दैनिक आचार विचार, रहन सहन, खान पान कैसे होनी चाहिए। रात्रिचर्या, निद्रा, स्वप्न, ये सब के बारे में विस्तार से उन्होंने बताया है। और ऋतुचर्या के बारे में बताया है। ऋतुचर्या का मतलब है अलग अलग जो सीजन होते हैं, जो ऋतुएं आती है सीजन्स, उस सीजन्स में हमारे रहन सहन, खान पान कैसा होना चाहिए ताकि हमारा स्वास्थ्य उत्तम रहे, अच्छा रहे। तो इस तरह से बहुत ही विस्तार से इसका वर्णन उन्होंने स्वस्थ वृत्त के अंतर्गत जो है अष्टांग हृदय के अंतर्गत इसका वर्णन किया है ऋषि वाग्भट ने। कभी आपको मौका मिले तो आप जरूर उसको, अगर आपकी रुचि हो तो आप जरूर उसको पढ़िए, अष्टांग हृदय, अष्टांग हृदयम को, जो ऋषि वाग्भट के द्वारा रचित है। उसमें आपको बहुत सारे ऐसे क्लूज मिलेंगे, ऐसे आपको फैक्ट्स मिलेंगे अच्छे अच्छे, जो आपको और जगह मिलना मुश्किल है। तो <clears throat> हम ये कह रहे थे कि आयुर्वेद में स्वास्थ्य को कैसे परिभाषित किया गया है, स्वास्थ्य को किस तरह से देखा गया है।
अब आप अंदाजा हमने आयुर्वेद का उद्देश्य ही आपको पता चल गया होगा कि आयुर्वेद का उद्देश्य ही क्या है कि स्वास्थ्य की रक्षा करना और जो अस्वस्थ व्यक्ति है उसका बाद में उपचार करना। बाद मतलब वो सेकेंड प्रायोरिटी, फर्स्ट प्रायोरिटी क्या है, लोग बीमारी ना हो, हमारे अंदर रोग ही ना आए, हम स्वस्थ रहें, शतायु रहें, मतलब लॉन्ग लिविंग, सौ वर्ष तक जिए और निरोग जिए। इसके लिए हमें किस तरह की दिनचर्या हम हमें अपनानी चाहिए उसके बारे में उन्होंने सबसे पहले बताया है। <clears throat> Ayurveda में स्वास्थ्य की परिभाषा मिलती है। स्वस्थ स्वस्थ पुरुष के लक्षण क्या-क्या होते हैं। यहाँ पे पुरुष का मतलब कोई जेंडर नहीं है, जेंडरलेस, उसमें मेल फीमेल दोनों है। तो <clears throat> उन्होंने स्वस्थ पुरुष के लक्षण बताए हैं। आ, जो चरक सूत्र या चरक सूत्र में इस तरह का वर्णन आता है, कंफर्म श्लोक नंबर कंफर्म नहीं हूं, उसमें यह बताया गया है कि स्वस्थ व्यक्ति के क्या लक्षण होते हैं। उन्होंने कहा है कि समदोष समाग्नि च सम धातु मल क्रिय प्रसन्न आत्मेन्द्रिय मनः स्वस्थ स्वस्थ इत्यभिधीयते। ऐसा उसमें श्लोक आता है। इस तरह के वर्सेस है आयुर्वेद के ग्रंथ में कि समदोष, सम मतलब होता है balance, equilibrium state, harmony state. Ayurveda में हमारे शरीर के जो ये भौतिक शरीर है, फिजिकल बॉडी है, इसके कुछ कंपोनेंट्स बताए हैं अलग-अलग। जैसे इसमें तीन दोष बताए गए हैं। दोष का मतलब आप ये मत समझिए कोई डिफेक्ट। यहाँ पे दोष का आशय है कि हमारे बॉडी के एक इंपोर्टेंट, एक महत्वपूर्ण घटक है, उसको वात, पित्त और कफ नाम दिया है। वात जो है ये शरीर में चलायमान होता है, हमारे शरीर की डायनामिज्म को अफेक्ट करता है, रेगुलेट करता है। पित्त जो है ये शरीर के मेटाबॉलिज्म को रेगुलेट करता है, शरीर में जो पाचन क्रिया है, शरीर की जो चयापचय क्रिया है, उसको नियंत्रित और नियमित करती है पित्त। पित्त का मतलब यहाँ पे केवल बाइल नहीं है, बाइल के अलावा भी और सारे पित्त, अलग-अलग तरह के पित्त बताए गए हैं, रंजक पित्त, भ्राजक पित्त, इस तरह से। और तीसरा जो है वो कफ है। कफ जो है वो वाटरी सब्सटेंसेस को रिप्रेजेंट करता है, जलीय भाग को, जिससे कि अधिकांश हमारा शरीर जो है, आधुनिक विज्ञान भी ये चीज को आ, मानता है कि हमारे शरीर का अधिकांश हिस्सा जल से बना हुआ है।
और कफ प्रधान जो है ये, तो इस तरह से जो वात, पित्त और कफ है, ये तीनों अगर सम अवस्था में है, बैलेंस स्टेट में है, इक्विलिब्रियम स्टेट में है, हार्मनी में है, होना चाहिए, ऐसा बताया। अगर इसमें कोई भी असंतुलन आता है तो वो रोग का कारण बनता है। तो समदोष समाग्नि च, शरीर के अंदर आयुर्वेद के अनुसार हमारे शरीर में कुछ अग्नियाँ भी पाई जाती है। अग्नि, फायर। अब आप पूछेंगे कि शरीर में अग्नि कैसे हो सकता है? अग्नि होगा तो शरीर जल जाएगा, यह शरीर को नुकसान होगा। आप में से कोई इस पे कुछ बोल सक बोलना चाहे तो बोल सकते हैं। हमारे शरीर में अग्नि है, इसका क्या, हाँ, क्या प्रमाण है, क्या प्रमाण है इसका?
यस यस सर. सर जैसे समदोषा समाग्नि समधातु मला क्रिया प्रसन्नात्मेन्द्रिय मना स्वास्थ्य विधेयते सुश्रुत संहिता का सर ये। इसमें कहा गया है कि मतलब तेरह प्रकार की अग्नियाँ होती हैं पंच धा पंच धातु पंच महाभूत अग्नियाँ होती हैं सप्त धातु अग्नियाँ होती हैं एक जठर अग्नि होती है।
हम्म हम्म
तो इन अग्नियों का शरीर में अलग अलग तरीकों से सर बताया गया है कि अलग अलग तरीकों से जो बॉडी के सिस्टम होते हैं जो आपने सिस्टम की बात की थी सर जैसे नर्वस सिस्टम हो गया पाचन सिस्टम हो पाचन तंत्र हो गया या स्केटी सिस्टम हो गया या रिस्पायरेटरी सिस्टम हो गया इनका अलग अलग सिस्टमों में अलग अलग प्रभाव पड़ता है सर.
हम्म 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 हम्म।
Yes sir.
ठीक, thank you, धन्यवाद। और कोई कुछ बोलना चाहेंगे?
सर सर स्वस्थ पुरुष के लक्षण रिपीट कर दीजिए एक बार।
हाँ, स्वस्थ पुरुष के लक्षण हमने बताए थे, समदोष समाग्नि च सम धातु मल क्रिय प्रसन्न आत्मेन्द्रिय मनः स्वस्थ इत्यभिधीयते। अभी इसी पे हम लोग इसी पे बात कर रहे हैं, इसी की व्याख्या कर रहे हैं। आगे इस पे हमने अभी जो है त्रिदोष में वात पित्त कफ के बारे में चर्चा की है, उसके बाद अग्नि पे आया। जैसा कि इससे पहले आ, आप लोगों में से एक पार्टिसिपेंट्स ने आ, काफी अच्छी जानकारी दी कि अग्नियाँ हमारे शरीर में किस तरह से काम करती है। अच्छा, एक इसको हम आसानी से ऐसे समझ सकते हैं कि जो अग्नि है इसका धर्म, इसका गुण क्या होता है, इसकी प्रॉपर्टीज क्या होती है। अग्नि जहाँ पे भी होगा वहाँ पे क्या होगा? हीट होगा, ताप होगा, गर्मी होगी, होगी कि नहीं? अग्नि का गुण क्या है? गर्म, गर्मी होना, हीट।
हॉट होना। अब अब आप अगर अपने शरीर के तापमान को एक बार अपने बॉडी के टेम्परेचर को आप मेजर करोगे, मापोगे, तो आपके बॉडी में टेम्परेचर है, एक नियत टेम्परेचर है। हमारे बॉडी का एक कांस्टेंट टेम्परेचर होता है ना। अगर आप क्लिनिकल थर्मोमीटर से चेक करिए तो आपके बॉडी में 98.4 डिग्री फ़ारेनहाइट के आसपास टेम्परेचर है हेल्दी बॉडी में, या उसको सेल्सियस में आ, आ, करेंगे तो वो भी 37 के आसपास होता है। तो ये जो गर्मी है, ये जो ऊष्मा है, ये ऊष्मा किस चीज को रिप्रेजेंट करता है कि शरीर में कहीं ना कहीं साइलेंट रूप से फायर है, तभी तो उसकी गर्मी हमें महसूस होती है या हम उसको ऑब्जर्व कर पाते हैं। तो ये अग्नि शरीर के अलग-अलग क्रियाओं को प्रभावित करती है, संचालित करती है। जैसे कि आपके एक सामान्य अग्नि हम लोग सुने होंगे, जठराग्नि, जठर अग्नि। ये जो जठर है, ये जठर से तात्पर्य यहाँ पे उसको आमाशय, जो हमारी पाचन तंत्र का एक महत्वपूर्ण हिस्सा है, उससे जो रस, पाचक रस स्रावित होती है, उसको जठर रस भी कहा जाता है। और ये रस क्या करते हैं, जो भोजन हम ग्रहण करते हैं उसका पाचक, उस, उसको पचाने का काम करते हैं, डाइजेस्ट करने का। तो ये जठर अग्नि जो है, जठराग्नि, ये भोजन का पाचन करते हैं। तो इस तरह से अग्नि भी सम होना चाहिए, इस कहा गया है बैलेंस स्टेट में होना चाहिए। एंड सो सम दोष समाग्नि च सम धातु मल क्रिया। सम धातु, धातु से यहाँ पे तात्पर्य है, आयुर्वेद के ग्रंथों में हमारे शरीर में सात प्रकार की धातुएँ बताई गई है। ये धातुएँ क्या करते हैं, शरीर को धारण करते हैं, रिटेन करते हैं बॉडी को। जैसे हम लोग मॉडर्न साइंस में पढ़ते हैं कि हमारे बॉडी में अलग-अलग टिश्यूज होते हैं, एपिथेलियल टिश्यूज है, कनेक्टिव टिश्यू है, उसी तरह से नर्वस टिश्यू है, आ, ये सारे टिश्यूज हैं। तो आयुर्वेद में जो बताया गया है सात प्रकार के धातु, ये धातुएँ शरीर को धारण करते हैं। ये धातु है रस, रक्त, मांस, मेद, अस्थि, मज्जा, शुक्र। इस तरह से ये सात प्रकार के धातुएँ बताए गए हैं और ये उत्तरोत्तर एक दूसरे में परिवर्तित होते रहते हैं, कन्वर्ट होते रहते हैं। रस रक्त में परिवर्तित होता है, रक्त जो है मांस में मांस, मेद में मेद, अस्थि में अस्थि, मज्जा में मज्जा, शुक्र या वीर्य में, इस तरह से रूपांतरण होता है इसका।
ऐसा आयुर्वेद के अनुसार मैंने बताया। तो ये जो सप्त धातु है, ये भी क्या होना चाहिए? संतुलित होनी चाहिए। इसमें अगर शरीर में मेद बढ़ गया तो मेद से जनित रोग हो सकते हैं, स्थूलता शरीर में बढ़ जाएगी, मोटापा, ओवरवेट, इस तरह के लक्षण हो सकते हैं। तो ये सप्त धातु, सो समदोष समाग्नि च सम धातु मल क्रिया, और शरीर में मल है, मल को हम लोग वेस्टेज मानते हैं, लेकिन आयुर्वेद में मल क्रिया जो है, जो मल है वो भी हमारे शरीर का एक हिस्सा है, एक कंपोनेंट है, और उसकी अधिकता नहीं होनी चाहिए मल की। अगर अधिकता हो गई तो उससे भी रोग पैदा होता है। तो ये जो मल है, मल में शरीर के अलग-अलग मल, मूत्र, पुरुष इस तरह से बताए गए हैं ये सब चीजें। तो ये सब क्या होना चाहिए? बैलेंस होनी चाहिए, बिल्कुल बैलेंस्ड, संतुलित। समदोष समाग्नि च सम धातु मल क्रिया, इनके बीच इंटरेक्शन, इनका संतुलन होना चाहिए। एंड प्रसन्न आत्मेंद्रिय मन, उसके बाद वो कहते हैं कि हमारी आत्मा, इंद्रिय और मन तीनों प्रसन्न होना चाहिए। अगर ये सारे लक्षण किसी किसी व्यक्ति में है तो वो व्यक्ति स्वस्थ है। तो स्वस्थ व्यक्ति के, स्वस्थ पुरुष के लक्षण इस तरह से बताए गए हैं कि आत्मा, इंद्रिय और मन प्रसन्न हो। आत्मा, हम लोग सब लोग मानते हैं कि हमारे अंदर जो है वो आत्मा आ, कुछ अलग-अलग जो फिलॉसफी है उस फिलॉसफी में भी आत्मा को आ, की विश्लेषण व्याख्या अपने अलग-अलग तरीके से की गई है। तो आत्मा, मन और इंद्रिय प्रसन्न होना चाहिए। इंद्रिय हम लोग जानते हैं, इंद्रिय मॉडर्न साइंस में भी इंद्रिय सेंस ऑर्गन्स के बारे में पढ़ाया जाता है। पांच पांच स्पेशल सेंसेस होते हैं और कुछ जनरल सेंसेस होते हैं, कुछ स्पेशल सेंसेस होते हैं, पंच ज्ञानेंद्रियां। हम आ, अगर आ, प्राचीनतम हम अपने दर, दर्शन में जाते हैं तो वहां पे पंच ज्ञानेंद्रियां, पंच कर्मेंद्रियां, ये कर्मेंद्रियों को भी बताया गया है ज्ञानेंद्रियों के साथ साथ। तो ये ज्ञानेंद्रियां और मन ये प्रसन्न हो, इसमें कोई भी व्यतिरेक, कोई भी विक्षोभ, कोई भी तनाव, ये चीज नहीं होनी चाहिए, ये प्रसन्न होनी चाहिए। तो वो व्यक्ति क्या है? स्वस्थ है। तो स्वास्थ्य के इतने व्यापक जो है व्यापक और विस्तृत जो चर्चा है, जो उस पे उसका महत्व है, वो अन्य किसी ग्रंथों में इतनी व्यापक और बृहद चर्चा नहीं की गई है स्वास्थ्य पे जितने की आयुर्वेद में की गई है। आप जैसे कि हमने स्वास्थ्य के परिभाषा के बारे में बताया, स्वस्थ वृत्त विज्ञान है, उसको अगर आप पढ़ेंगे देखेंगे तो उसमें आपको बृहद स्वस्थ रहने के क्या-क्या उपाय हैं, ये सब चीजें उसमें विस्तार से बताया गया है। तो ये आयुर्वेदिक पक्ष को हम लोगों ने अभी चर्चा की है कि आयुर्वेद में इस तरह से स्वास्थ्य को परिभाषित किया गया है और स्वस्थ रहने के लिए जो है इस तरह की कॉन्सेप्ट आयुर्वेद में स्वास्थ्य के बताए गए हैं। अब हम लोग योग के परिप्रेक्ष्य में भी थोड़ा देखते हैं। वैसे तो योग के ग्रंथों में स्वास्थ्य केवल शारीरिक स्वास्थ्य या स्वास्थ्य का बहुत ही विशद वर्णन नहीं है। इसमें तो योग तो अपने आप में क्या है, ये जन्म मृत्यु जो हमारे बंधन है, इन बंधन से जो मुक्ति है, हमारी जो जीवात्मा स्वतंत्र स्वतंत्र कैसे हो इन बंधनों से, इसके विषय में इसके उपाय बताए हैं। योग योग इसके उपाय हैं। एक तरह से जो हमारे आ, हमारा जो अस्तित्व अस्तित्व है, इसकी जो मौलिक मौलिकता है, उन मौलिकता में हम अपने आप को कैसे स्थापित हो, ये विज्ञान जो है योग है। इसमें स्वास्थ्य एक छोटा सा पहलू है। अगर आप योग सूत्र में देखेंगे तो योग सूत्र में चित्त विक्षेप और विक्षेप सहभुव, विक्षेप के रूप में जो है आ, व्याधि बताया है, व्याधि, स्त्यान, संशय, प्रमाद, आलस्य, अविरति, ये सब चीजें योग के मार्ग में बाधक बताया गया है। स्वास्थ्य अपने आप में ही, अगर स्वास्थ्य शब्द की अगर आप व्याख्या करें, लिटरल एक्सप्लेनेशन करेंगे, उसका शब्द शाब्दिक अर्थ निकालेंगे, तो ये है स्व में स्थित होना। स्व मीन्स यहाँ पे तात्पर्य है कि अपने आप में, अपने स्वयं में स्थित होना। ये क्या है, एक तरह से ये समाधि की अवस्था है। स्व, अगर इस, इसका लिटरल मीनिंग निकालें स्वास्थ्य का, तो जैसे जो कि महर्षि पतंजलि ने अपने योग सूत्र में बताया है कि जब चित्तवृत्ति का निरोध हो जाता है, हमारे चित्त के समस्त मल, समस्त विकार जब दूर हो जाते हैं, तो चित्त जो है वो निर्मल होता है और वो अपने मूल स्वरूप में जो दृष्टा है वो अपने मूल स्वरूप में स्थित हो जाता है। तदा द्रष्टु स्वरूपे अवस्थानम। ये क्या है? पूर्ण स्वास्थ्य की अगर पतंजलि महर्षि पातंजल या महर्षि पतंजलि के परिप्रेक्ष्य में अगर स्वास्थ्य की व्याख्या करेंगे तो स्वास्थ्य की ये व्याख्या है कि जब दृष्टा दृष्टा मतलब हमारी आत्मा जो मौलिक चीज़ है वो अपने स्वरूप में स्थित हो जाए तो वो क्या है? स्वास्थ्य की अवस्था है। अभी हम अपने स्वरूप में स्थित नहीं है। अभी हमारा जो मन है, इंद्रिय है, हमारा जो बुद्धि है, ये सब बाहरी चीज़ों में एक तरह से अगर हम देखें तो अलग-अलग चीज़ों से अटैच्ड जुड़ा हुआ है। जो चीज़ आपको ज़्यादा अट्रैक्ट करता है उस, उससे हम हम जुड़े होते हैं और वो हमें प्रभावित करता है। अगर वो हमसे छिन जाता है, वो हमसे छूट जाता है, उस, उसमें वो लॉस्ट कर जाता है तो हम बहुत ही दुखी हो जाते हैं, बहुत ही विचलित हो जाते हैं। तो योग के अनुसार जो है स्वस्थ कौन है? स्वस्थ वही है जो पुरुष, जो व्यक्ति क्या है, तदा द्रष्टु, जो दृष्टा अपने स्वरूप में स्थित हो चुका है, वो स्वस्थ है। ऐसा हम योग के अनुसार कह सकते हैं। अब अन्य भी कुछ अन्य जो है, कुछ अन्य ज्ञान विज्ञान भी है, जैसे प्राकृतिक चिकित्सा है। प्राकृतिक चिकित्सा कहता है कि मूल रूप से जो पंच तत्व है, हमारे शरीर के जो पाँच तत्व है, पृथ्वी, जल, अग्नि, वायु, आकाश, ये जो फाइव बेसिक एलिमेंट्स हैं, इन एलिमेंट्स, इन पंच भौतिक पदार्थ के बीच बेहतर संतुलन होना चाहिए शरीर में। इसकी कमी नहीं होनी चाहिए, ना इसकी अधिकता होनी चाहिए, सम होना चाहिए, बराबर होना चाहिए। अगर हमारे शरीर में पंच तत्व या जो पंचभूत है, महाभूत, ये महाभूत अगर समुचित है और संतुलित है तो हमारा शरीर स्वस्थ है। ऐसा नेचुरोपैथी प्राकृतिक चिकित्सा के आधार पे हम ऐसा कह सकते हैं। इस तरह की वर्णन है उसमें। इसके साथ साथ हमारे प्राचीनतम ज्ञान विज्ञान में एक और ज्ञान विज्ञान है जिसको एस्ट्रोलॉजी या आप ज्योतिष विज्ञान कह सकते हैं। ज्योतिष ज्योतिष विज्ञान। इस ज्योतिष विज्ञान कहता है कि हमारा व्यक्ति का जो ग्रह और नक्षत्र की दशा है, अगर ये ठीक है तो वो व्यक्ति क्या होगा? स्वस्थ होगा। ग्रह और नक्षत्र जो प्लैनेट है, प्लैनेट का जो कंडीशन है, जो व्यक्ति से संबंधित प्लैनेट जो ग्रह नक्षत्र है, उसकी अगर दशा सम ठीक है, समुचित है, तो वो व्यक्ति स्वस्थ होगा। ऐसा जो है ज्योतिष शास्त्र में इस तरह की चर्चाएँ है। तो ये सब क्या है, स्वास्थ्य के विभिन्न पहलुओं को हमने अभी आपके सामने रखा है अलग-अलग ज्ञान विज्ञान की पद्धति में। इस तरह से हठ योग में अगर आप हम लोग हठ योग की बात करें, ये तो मैंने पातंजल योग सूत्र के परिप्रेक्ष्य में बात की। हठ योग एक योग की अलग धारा है। हठ योग में शरीर में अलग-अलग अवयव, हमारे अस्तित्व के अलग-अलग अवयव बताए हैं। जैसे आप लोगों ने भी पढ़ा होगा कि शरीर में प्राण बताया है, पंच प्राण और पंच उपप्राण हठ योग के अनुसार। जो प्राण, उदान, समान, व्यान, ये सब चीजें जो पंच प्राण बताए गए हैं, व्यान, ये पंचवायु और इसके पाँच उपप्राण भी बताए गए हैं। देवदत्त, धनंजय, ये सब नाग, कूर्म, कृकल, देवदत्त और धनंजय, ये पाँच उपप्राण हैं। ये प्राण क्या करता है? शरीर के विभिन्न क्रियाओं को संचालित करता है, हमारे अस्तित्व को संचालित करने में इसकी महत्वपूर्ण भूमिका होती है। हठ योग और तंत्र जो है, तंत्र विज्ञान, तांत्रिक विज्ञान, उसमें हठ योग अपने आप में स्वतंत्र विज्ञान, स्वतंत्र ग्रंथ नहीं कह सकते हैं, क्योंकि इसकी उत्पत्ति तंत्र से ही हुई है। तंत्र का जो व्यवहारिक पक्ष है उसको आचार्यों ने निकाल के हठ योग के रूप में इसको स्थापित किया है। तो जो तंत्र और हठ योग है, इसमें आ, आ, इसके अनुसार अगर हम स्वास्थ्य की व्याख्या करें तो हमारे प्राण सम, संतुलित हो, समुचित मात्रा में शरीर में आ, हो, और जो नाड़ियाँ हैं, आयुर्वेद के सॉरी जो हठ योग के ग्रंथ है उसमें अलग-अलग ग्रंथों में नाड़ियों का भी वर्णन है। जो प्रिंसिपल चैनल ऑफ एनर्जी है शरीर में, बहत्तर हजार नाड़ियों की का जो है उल्लेख किया गया है हठ योग के ग्रंथों में। इन नाड़ियों से अलग-अलग तरह के प्राण प्रवाहित होते हैं और ये प्राण जो है ये शरीर में अगर नाड़ियाँ शुद्ध हो तो प्राण का संचार अबाध रूप से बिना किसी इंटरप्शन का होता रहता है। और अगर इन नाड़ियों में मल हो, बहुत ज्यादा मल या मल हो, रुकावट हो, तो प्राण का संचार समुचित नहीं हो पाता है। तो इस तरह से जिस व्यक्ति के शरीर में प्राण समुचित हो, प्राण का संवहन संचार प्रॉपर हो, नाड़ियाँ शुद्ध हो, कुंडलिनी शक्ति भी बताई गई है, कुंडलिनी शक्ति जागृत हो और चक्र जो सप्त चक्र बताए गए हैं अलग अलग तरह के हमारे शरीर में एनर्जी सेंटर बताए गए हैं, मूलाधार, स्वाधिष्ठान, उसी तरह से जो है मणिपुर, अनाहत, विशुद्धि, आज्ञा, सहस्रार, ये सारे चक्र अपने पूर्ण स्वरूप में जागृत हो तो वो व्यक्ति क्या है, स्वस्थ है। इस तरह से हम हठ योग के आधार पर इसकी व्याख्या, विश्लेषण व्याख्या कर सकते हैं। तो ये सब आ, आपके साथ हमने अलग अलग ज्ञान विज्ञान की जो धाराएँ हैं, उन धाराओं में जो स्वास्थ्य से संबंधित जो चर्चाएँ, जो तथ्य, जो प्रमाण या जो तथ्य विश्लेषण आए हैं, उन तथ्य विश्लेषण प्रमाण को हमने रखने की कोशिश की है आपके साथ। आधुनिक विज्ञान, आयुर्वेद, पातंजल योग सूत्र, हठ योग, प्राकृतिक चिकित्सा है या ज्योतिष विज्ञान है, ये सब में स्वास्थ्य को कैसे देखा गया है, किस तरह से इसको हमने अभी चर्चा की है। अब हम लोग आते हैं, ये तो स्वास्थ्य हो गया, आपके सिलेबस में हॉलिस्टिक हेल्थ भी है, कॉन्सेप्ट ऑफ हॉलिस्टिक हेल्थ। देखिए हॉलिस्टिक शब्द जो है ये कंप्लीटनेस, टोटलनेस को रिप्रेजेंट करता है। हॉलिस्टिक मतलब समग्र, समग्र मतलब कंप्लीट, उसमें कोई भी पक्ष जो है अधूरा नहीं होना चाहिए, तो उसको हम क्या बोलेंगे, समग्र, हॉलिस्टिक। हॉलिस्टिक हेल्थ यही है जो हमने अभी आयुर्वेद के पक्ष को बता, आयुर्वेद के अनुसार जो स्वास्थ्य की परिभाषा बताया या स्वस्थ पुरुष के लक्षण बताए, वो क्या है, अपने आप में हॉलिस्टिक हेल्थ है। उसमें फ़िज़िकल, मेंटल, सोशल, स्पिरिचुअल सारे चीज आ जाते हैं। प्रसन्न आत्मेंद्रिय मन, आत्मा, मन और इंद्रिय प्रसन्न हो, और ये सारे जो शारीरिक मानसिक पक्ष है ये सब है, तो ये अपने आप में हॉलिस्टिक हेल्थ का ही डेफिनेशन है। जो डब्ल्यू एच ओ ने स्वास्थ्य को परिभाषित करने की कोशिश की है, वो भी हॉलिज्म की ओर जाने की कोशिश किया है, मतलब समग्रता की ओर जाने की कोशिश किया है। जो शारीरिक, मानसिक और सामाजिक पक्ष है, बट वो समग्रता आ, हम उसको आ, पूर्ण समग्र रूप से नहीं कहेंगे, आ, लेकिन एक तरह से जो है समग्रता की ओर वो समग्र रूप से परिभाषित करने की कोशिश किया गया है। तो आयुर्वेद अपने आप में स्वास्थ्य को की जो परिभाषित करता है, स्वस्थ पुरुष के जो लक्षण बताते हैं, वो अपने आप में क्या है, समग्र स्वास्थ्य की परिभाषा है, जिसमें हमारे एग्जिस्टेंस के सभी कंपोनेंट्स को कवर किया है।
शरीर को भी कवर किया है, मन को भी कवर किया है, इंद्रिय को भी कवर किया है, आत्मा को भी कवर किया है। तो इस तरह से समग्र स्वास्थ्य का मतलब यही है कि हमारे सभी पक्ष उसमें सम्मिलित हो और समग्र, यही समग्रता है। अब हम लोग ये तो स्वास्थ्य के विभिन्न पहलू हो गए। अब हम लोग आते हैं रोग पे। आपके सिलेबस में रोग के विषय में भी है रोग की अवधारणा। रोग की अवधारणा जो है कॉन्सेप्ट ऑफ डिजीज। देखिए, इस शब्द को अगर आप थोड़ा सा इस पे विचार करेंगे, रोग, इसको इंग्लिश में ट्रांसलेट किया गया है डिजीजेस, डिसऑर्डर्स। तो डिजीज शब्द जो है, वर्ड जो है, इसको अगर आप फ्रैगमेंट करेंगे तो डिस is दो भाग में ये विभक्त हो जाता है। इज क्या है? जो इज है, ई ए एस ई, इसी से बना है इजी, बोलते हैं ये इजी है, आसान है। इज का मतलब होता है कि आप इसको ये कह सकते हैं कि जो हमने अभी होम्यो होम्योस्टेसिस बताया था, इक्विलिब्रियम स्टेट बताया था, हार्मोनी बताया था, वही स्टेट ईज स्टेट है। आपके शरीर जो है वो सम अवस्था में है, सामान्य अवस्था में है और उसके बीच में एक स्वस्थ तालमेल है, सब ठीक से काम कर रहा है। वो क्या है? Ease state of health, ease state है वो। अगर वो ईज स्टेट में कोई डिस्टर्बेंस होती है तो उसको क्या बोलते हैं? डिस। ईज में डिस आ गया, व्यतिरेक आ गया, गड़बड़ी आ गया, dis condition, dis ease, ease state disturb हो गया, that is called the disease state, रोग की अवस्था। तो जो डिजीज है ये मैंने शाब्दिक अर्थ बताए। उसी तरह से डिसऑर्डर्स, हमारा शरीर अभी ऑर्डर में है, अगर स्वस्थ है तो वो किस चीज को इंडिकेट करता है? एक ऑर्डर, हेल्दी ऑर्डर में है, एक क्रम में है, सही क्रम में है, सही काम कर रहा है। और उस क्रम में कोई क्रम अगर बिगड़ गया, ऑर्डर अगर उसमें कोई डिस्टर्बेंस आ गया तो उसको डिसऑर्डर्स कहा गया, बीमारी।
अगर इसको हम परिभाषित करें तो disturbance in harmony disturbance in harmony harm जो हमारी हार्मनी है बॉडी की, बॉडी वो हार्मनी में अगर कोई रुकावट या कोई भी आ, कमी आ गई है तो वो क्या है, हार्मनी स्टेट अगर डिस्टर्ब हो गया तो वो क्या है, रोग है। शरीर की जो साम्यावस्था है, होम्योस्टेसिस है, ये डिस्टर्ब हो गया, that is called the disease. Disturb homeostasis state is called disease. यही रोग है, व्याधि है। तो ये शब्द का अर्थ है। ये हमने अभी रोग शब्द, व्याधि या डिजीज, डिसऑर्डर्स, ये रोग को ये इस तरह से आप इसकी को परिभाषित कर सकते हैं। अब रोग, आधुनिक चिकित्सा विज्ञान में रोग के कई प्रकार, बहुत सारे डिवीजन, बहुत सारे क्लासिफिकेशन किए गए और इसके कारण बताए गए, अलग-अलग कारण बताए गए। जैसे आप आधुनिक चिकित्सा विज्ञान को देखेंगे तो इसमें रोग के अलग-अलग जो प्रकार बताए गए हैं। इससे ये क्या है कि जिस शरीर के जिन अंगों को में अगर कोई किसी विशेष अंग में, विशेष क्रिया में, क्रियाकलाप में अगर जो बाधाएं या जो डिस्टर्बेंसेस होती है, उसके आधार पे उसका रोग का नाम रख दिया। जैसे हार्ट में कोई डिजीज आ गया, हृदय में कोई बीमारी हो गई तो हृदय रोग हो गया, cardiac disorders, cardiac disease, heart disease. Lungs में है तो पल्मोनरी डिजीज, नर्वस सिस्टम में है तो न्यूरो न्यूरल डिजीजेस। तो इस तरह से जो है आधुनिक चिकित्सा विज्ञान में कई तरह के रोग बताए गए हैं। जैसे कुछ रोग ऐसे होते हैं जो बुढ़ापे में अक्सर, जो एजिंग प्रॉब्लम कहा गया है, एज जब कोई व्यक्ति एल्डर एज में पहुंच जाता है बुढ़ापे में, तो उसकी वजह से भी कई तरह के रोग होते हैं। जैसे अर्थराइटिस, घुटने का या जोड़ों का दर्द होना, नज़र यानी विजन कमज़ोर हो जाना, ये आ, इस तरह से कई तरह के एजिंग प्रॉब्लम ये अलग है। ऑन्कोलॉजी एक एक डिजीज एक डिजीज का ग्रुप है जिसमें कि कैंसरस डिजीज के बारे में अध्ययन किया जाता है। अब नॉर्मल सेल्स जो बॉडी में डेवलप हो जाते हैं। उसी तरह से इन्फेक्शियस डिजीज है, कुछ ऐसे रोग हैं जो संक्रामक होते हैं, उसको संक्रामक रोग का नाम दिया है। ये रोग संक्रामक रोग, अभी हम लोग संक्रामक रोग के पीरियड से बाहर आए हैं। कोरोना महामारी ये क्या था, एक संक्रामक रोग था।
तो उसी तरह से जो है जेनेटिक डिजीजेस, एक ग्रुप, एक क्लास है, उसका नाम जेनेटिक डिजीज रखा गया है। जेनेटिक डिजीज मतलब जो हमारी जीन्स हैं, हमारे शरीर में जो कोशिकाएँ हैं उसके अंदर जो क्रोमोसोम है, उस क्रोमोसोम्स में जो जीन्स है, अगर डिफेक्टेड जीन्स है तो वो जीन्स जो है वो जो जिस डिजीज को की संभावना को रखता है या जिसको क्रिएट करता है, जेनेटिक डिजीजेस है। आ, कुछ डिजीजेस ऐसे होते हैं जो मेटाबॉलिज्म से रिलेटेड होते हैं। शरीर की जो चयापचयी क्रिया है वो अगर डिस्टर्ब हो जाए तो उसकी वजह से जो डिजीजेज होते हैं उसको मेटाबॉलिक डिजीजेस कहा गया है। जैसे डायबिटीज़ है, शुगर का मेटाबॉलिज्म डिस्टर्ब हो जाता है, ओबेसिटी है, मोटापा है, ये भी एक तरह से मेटाबॉलिक डिजीजेस के रूप में इसको जानते हैं। तो मेटाबॉलिज्म डिस्टर्ब हुआ तो मेटाबॉलिक डिसऑर्डर्स है। किडनी और यूरिनरी ट्रैक्ट डिजीजेज हैं कि हमारे शरीर में जो किडनी सिस्टम के बारे में हमने यूरिनरी सिस्टम के बारे में चर्चा की थी, वो किडनी और किडनी से जुड़े हुए जो रचनाएँ हैं उसमें अगर कोई डिजीज होती है तो उसको रिनल डिजीज या किडनी डिसऑर्डर्स नाम दिया है। उसी तरह से कार्डियोवेस्कुलर डिसऑर्डर्स है, जो हमारे हृदय और रक्त परिसंचरण तंत्र में जो जो गड़बड़ियाँ होती है, जो व्याधि होती है, वो कार्डियोवेस्कुलर डिजीजेस कहलाती है। चाहे वो आजकल हम लोग जानते हैं कि आ, जो कोरोनरी ब्लॉकेजेस है या अदर हार्ट डिजीजेस है, ये तेज़ी से बढ़ रहा है। रेस्पिरेटरी डिजीजेज हैं जिसमें लंग से रिलेटेड डिजीजेज होते हैं, रेस्पिरेटरी लंग और लंग से और श्वसन तंत्र से संबंधित रोग जैसे कोल्ड है, कफ है, राइनाइटिस है, साइनोसाइटिस है, फेरिंजाइटिस है, निमोनिया, अस्थमा, ब्रोंकाइटिस, ये सब क्या है, सब रेस्पिरेटरी डिजीज के कैटेगरी में इसको रखा गया है आधुनिक चिकित्सा विज्ञान में। उसी तरह से एंडोक्राइन डिजीजेस, अभी हम लोगों ने कल ही एंडोक्राइन सिस्टम के बारे में बात की थी। इस हार्मोन्स की अधिकता और हार्मोन्स की कमी से जो समस्याएँ होती है वो एंडोक्राइनल डिजीजेज होते हैं। जैसे इंसुलिन की कमी है तो डायबिटीज मेलाइटिस है, या और भी हमने बताया था थायराइडिज्म, थायराइड हार्मोन्स की कमी या अधिकता, इससे थायराइड संबंधी रोग होते हैं। तो ये सब क्या है, एंडोक्राइनल डिजीजेस के अंतर्गत आते हैं, डिजीज के अंतर्गत आते हैं। उसी तरह से एलिमेंट्री ट्रैक्ट और पैंक्रिएटिक डिजीज, जो पाचन तंत्र है और उससे जुड़े हुए जो लीवर है, पैंक्रियाज है, उस गॉल ब्लैडर है, उसमें अगर कोई समस्या आ गई, कोई प्रॉब्लम हुआ, तो वो एलिमेंट्री ट्रैक्ट डिजीजेस और ये सब के अंतर्गत आते हैं। इंडाइजेशन है या अलग अलग तरह के आपने कॉन्स्टिपेशन, इंडाइजेशन, आईबीएस आपने सुना होगा, इरिटेबल बॉयल सिंड्रोम, ये सब डायरिया, डिसेंट्री, ये सब क्या है, सब डाइजेस्टिव ट्रैक्ट से रिलेटेड डिजीजेज होते हैं। है। ब्लड डिसऑर्डर्स, ये कार्डियोवेस्कुलर डिजीजेस और ब्लड डिसऑर्डर्स को इसमें अलग रखा गया है। तो ब्लड से रिलेटेड जो डिसऑर्डर्स होते हैं, मस्कुलोस्केलेटल डिसऑर्डर जो आ, शरीर की पेशी तंत्र है और तंत्र और जो कंकाल तंत्र है, इसमें जो गड़बड़ियां होती है, चाहे वो आर्थराइटिस हो, ऑस्टियोपोरोसिस हो, आ, आ, या मसल्स में से रिलेटेड जो मायोपैथी है, मसल्स से related atrophy, muscular atrophy, hypertrophy, ये सब चीज़ें जो है, ये सब मस्कुलोस्केलेटल डिजीजेज हैं। न्यूरोलॉजिकल डिजीजेज जो नर्वस सिस्टम, तंत्रिका तंत्र से संबंधित रोग है, उसको न्यूरोलॉजिकल डिसऑर्डर्स के अंतर्गत रखा गया है, जिसमें मेनिंजाइटिस या और भी एपिलेप्सी और अलग अलग तरह के सेरिब्रल स्ट्रोक, ये सब चीज़ें जो है, स्किन डिजीजेज है, त्वचा से संबंधित रोग, सोराइसिस या और भी डिजीजेज होते हैं। तो ये सब क्या है, ये आधुनिक चिकित्सा विज्ञान ने डिजीज के कैटेगरीज बना दी, अलग अलग कैटेगरीज में उसको डिवाइड किया है on the basis of affected organ और mode of nature of disease. तो ये आ, रोग के अलग अलग पहलू हैं। सॉरी, आधुनिक चिकित्सा विज्ञान के आधार पे हमने रोग के बारे में रोग की कैटेगरीज बताई है। आधुनिक चिकित्सा विज्ञान जो है वो रोग के कुछ हमने बताया कि कुछ अलग अलग कारण बताए गए हैं। कुछ कारण जेनेटिक वजह से जो है जेनेटिक डिजीज होते हैं, आ, कुछ और वजह से। एक प्रमुख वजह जो बताया है वो एनवायरमेंटल फैक्टर्स, एनवायरनमेंट कैसे हेल्थ को अफेक्ट करता है। जो हमारा परिवेश है, हमारा पर्यावरण है, वो हमारे स्वास्थ्य को कैसे प्रभावित करता है, उसके बारे में उन्होंने बताया है कि हमारी जो आर्थिक स्थिति है वो भी हमें हमारे स्वास्थ्य को प्रभावित करता है। आर्थिक स्थिति मतलब अगर कोई आ, आर्थिक रूप से कमज़ोर है तो वो संतुलित आहार, जो संतुलित भोजन है, बैलेंस डाइट है, उसको लेने में असमर्थ होगा।
तो उसके कमी से माल न्यूट्रिशन, कुपोषण और ये सारी समस्याएँ हो सकती है। उसके साथ साथ जो हाइजीन है, हाइजीन हम लोग सब लोग अपनाते हैं, साफ सफाई जिसको बोलते हैं, चाहे वो हमारे शरीर की सफाई हो या हमारे घर की सफाई हो, हमारे आसपास की सफाई हो, ये जो स्वच्छता है ये हाइजीन भी इम्पोर्टेंट है। हम लोग जानते हैं इसकी महत्व क्या है, इसकी महत्व को भली भांति समझते हैं। कई डिजीजेज ऐसे होते हैं जो हाइजीन, जहाँ पे पुअर हाइजीन होते हैं, जहाँ पे साफ सफाई नहीं होती है, वहाँ पे उस तरह के रोग पनपते हैं, होते हैं। आ, कई कई डिजीज, कुछ डिजीज ऐसे होते हैं जो परिवेश अगर दूषित है, प्रदूषण बहुत ज़्यादा है, या उस वातावरण में कुछ विषैले पदार्थ हैं वायु में या जल में, तो उससे भी स्वास्थ्य प्रभावित होते हैं। जैसे कहीं पे आपने सुना होगा कहीं के पानी में आ, लेड है या और इस तरह की जो पॉइजनस मेटल्स होते हैं, पॉइजनस चीज़ें हैं, वो अधिकता है, तो वहाँ के लोगों में उस तरह के उस पानी को पीने से जो है उससे संबंधित रोग, बीमारी हो जाती है, डिजीजेज होते हैं। ऑक्यूपेशन, हमारा जो पेशा है, काम कर, जो हम काम करते हैं, इससे रिलेटेड भी डिजीज बताए गए हैं। कुछ ऐसे ऑक्यूपेशन है, जैसे उदाहरण के तौर पे अगर कोई मजदूर, कोई काम करने वाला कोयले की खदान में काम करता है, कोल माइंस में, तो वहाँ पे क्या है कि कोयले का जो वहाँ का कोयले का पाउडर है या वहाँ के धुआं है, धूम्र है, इस सबसे उसमें लंग्स की से संबंधित, श्वसन तंत्र से संबंधित रोग होने की संभावना बढ़ जाती है अगर हम समुचित बचाव के आ, साथ अगर काम ना करें तो। उस तरह से क्लाइमेट है, क्लाइमेट भी हमारे स्वास्थ्य को प्रभावित करता है। हम लोग जानते हैं जो क्लाइमेटिक कंडीशन है, जो मौसम है या वहाँ की जलवायु है, जलवायु भी स्वास्थ्य को प्रभावित करता है। जलवायु अगर ठीक है तो जल और वायु <laughs> उसको अगर देखेंगे तो आ, तो हम स्वस्थ होते हैं। जलवायु अगर दूषित है, बहुत ज़्यादा गर्मी है, बहुत ज़्यादा सर्दी है, तो वो भी हमारे स्वास्थ्य के लिए अनुकूल नहीं माना जाता है। आ, हमारा आहार है, आहार पे आप लोग तो कई व्याख्यान सुन चुके हैं। आहार कितना हमारे स्वास्थ्य के लिए उपयोग महत्वपूर्ण है, कितने इम्पोर्टेंट रोल प्ले करता है। आहार, आधुनिक चिकित्सा विज्ञान में भी आहार जो है बहुत ही आ, उसको उस पर बल दिया गया है। डाइटेटिक्स होते हैं, एक अलग विज्ञान होती है, पाक चिकित्सा, आहार चिकित्सा। आ, इसके साथ साथ हमारे योग में भी आहार के विषय में कहा गया है कि अगर कोई व्यक्ति योगाभ्यास करता है, योग के साधक है, तो उसको किस तरह का आहार लेना चाहिए।
उसको उन्होंने मिताहार बता, हठ योग के ग्रंथों में मिताहार के रूप में उसका वर्णन किया गया है। मित आहार होना चाहिए, मिताहार मतलब अप्रोप्रिएट डाइट। उसमें उन्होंने कहा है कि जो हम भोजन करते हैं तो हमारा जो जठर है, आमाशय है, उसका एक चौथाई हिस्सा खाली होना चाहिए। मतलब पेट को कभी भी ओवर ओवरफ्लो, ओवर डाइट नहीं करना चाहिए। हमें कभी भी खाना ज़रूरत से ज़्यादा नहीं खाना चाहिए। ये कह सकते हैं कि भूख से ज़्यादा नहीं खाएँ, थोड़ा कम ही खाएँ, भूख से कम ही खाएँ। एक चौथाई पेट का हिस्सा खाली रहे, ऐसा कहा गया है कि चतुर्थांश विवर्जित। और उसमें ये तो हो गया क्वांटिटी ऑफ़ फ़ूड कि आप कितने क्वांटिटी में भोजन करें। इसके साथ साथ उन्होंने ये भी कहा है कि किस तरह का भोजन करें, भोजन की गुणवत्ता कैसा होना चाहिए। तो उन्होंने बताया है कि सात्विक भोजन को प्राथमिकता दी जानी चाहिए। योग करने वाले लोगों को, जो लोग योगाभ्यास करते हैं, योग के साधक हैं, सात्विक भोजन जिसमें रस हो, जो ताज़ा हो, ये सब इस तरह के आहार जो को महत्ता देनी चाहिए। ये श्रीमद् भगवत गीता के सोलहवें अध्याय में आहार के गुण बताए गए हैं, सात्विक, राजसिक और तामसिक आहार। तो कौन से आहार को सात्विक बोलेंगे, किसको राजसिक और किसको तामसिक बोलेंगे, इसका श्रीमद् भगवत गीता में विशद वर्णन किया गया है श्लोक में, आप उसको देख सकते हैं। आ, तो आ, ये और तीसरी चीज बताई है कि हम जिस मनस्थिति में भोजन करते हैं, जिस समय हम खाना खाते हैं उस समय हमारी मनस्थिति कैसी होनी चाहिए, शांत होनी चाहिए, आ, स्थिर होनी चाहिए। अगर हम तनाव में हैं, बहुत ज़्यादा गुस्से में हैं, चिड़चिड़े हैं, व्यग्र है, तो ऐसी मनस्थिति में भोजन ग्रहण नहीं करना चाहिए। इससे भोजन का जो पाचन है उस पर असर होता है। तो ये चीज़ को आधुनिक मनोविज्ञान, सॉरी आधुनिक विज्ञान भी इस चीज़ को मानता है कि अगर आप स्ट्रेसफुल एनवायरनमेंट में है, स्ट्रेसफुल कंडीशन में है, तो आप का डाइजेशन डिस्टर्ब हो सकता है। तो वहाँ पे कहा गया है हमारे योग के ग्रंथों में कि भुज्यते शिव संप्रत्य, भोजन करने से पूर्व आप भोजन को ऑफर करिए, भोजन को अर्पित करिए जहाँ भी आपकी श्रद्धा विश्वास है। अपने इष्ट में अपने भगवान को भोग लगा के प्रसाद चढ़ा के भोजन करना चाहिए, ऐसा कहा गया है योग के ग्रंथों में। अगर ऐसा करते हैं, एक तरह से प्रेयर है, प्रार्थना है, किसी को अर्पित करके, भगवान को अर्पित करके, अपने इष्ट को समर्पित करके जब भोजन करते हैं तो हमारा मनस्थिति जो है वो शांत होता है। तो <clears throat> ये सब चीज़ें आहार के बारे में बताया गया है। आधुनिक चिकित्सा विज्ञान में संतुलित आहार का वर्णन किया गया है, जिसमें कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, वसा, खनिज लवण, विटामिन, जल, ये सब भोजन के घटक बताए गए हैं और ये घटक समुचित मात्रा में होनी चाहिए। अलग अलग उम्र के अलग अलग आवश्यकता बताई गई है। बच्चे का भोजन में इसकी क्वान जो रेशियो है वो अलग है। एक दूध पिलाने वाली माँ है, गर्भवती माँ है, उसके भोजन में इसकी मात्रा अनुपात अलग, युवा अवस्था में या बुढ़ापे में सबके डाइटिशियन जो है इसके डाइट चार्ट आप देखेंगे अलग अलग डाइट चार्ट देते हैं कि आपको किस तरह का भोजन करना चाहिए। तो आधुनिक चिकित्सा विज्ञान या आधुनिक विज्ञान में भोजन को संतुलित आहार को जो है संतुलित आहार के रूप में बताया गया है। स्वस्थ रहने के लिए संतुलित आहार लेना चाहिए। अब हम लोग इसके बारे में बात कर रहे थे। हाँ, स्ट्रेस जो है ये भी एक बहुत बड़ा हैजार्ड्स है आज आ, किस स्वास्थ्य का, स्वास्थ्य को, स्वास्थ्य के बहुत बड़ा बाधक तत्व है स्ट्रेस, तनाव, टेंशन। अगर कोई टेंशन, आ, आज का जो विज्ञान है वो भी ये प्रूफ किया है कि कोई व्यक्ति अगर स्ट्रेसफुल एनवायरनमेंट या स्ट्रेसफुल लाइफ जीता है, तनावपूर्ण जीवन जी रहा है, तो लंबे समय के बाद उसमें कुछ रोग होने की संभावना ज़्यादा हो जाती है। जैसे स्ट्रेस इंड्यूस्ड डिजीजेज कहा गया है, हाइपरटेंशन है, रक्तचाप का बढ़ जाना, हृदय रोग का होना, या आ, और भी जो कुछ डिजीजेस होते हैं स्ट्रेस और स्ट्रेस इंड्यूस्ड डिजीजेस, वो होने की संभावना बढ़ जाती है। तो स्ट्रेस मैनेजमेंट के लिए आ, कई तरह के प्रोग्राम कई जगह चलते हैं। तनाव प्रबंधन कैसे करें, योग अपने आप में ही एक बहुत ही बेहतर तरीका है तनाव प्रबंधन का। इसके साथ साथ लोग और भी तरीके बताते हैं, कुछ अच्छे सूदिंग म्यूजिक सुनना, नियमित रूप से व्यायाम करें, और तनाव, जिस कारक से तनाव उत्पन्न होता है उस कारक से अपने आप को दूर रखें या उसको मैनेज करने की कोशिश करें। तो ये सब चीज़ें हैं। सोशल सर्कमस्टांसेस है, जो सामाजिक परिवेश है ये भी हमारे स्वास्थ्य को प्रभावित करता है। सामाजिक परिवेश क्या है? सामाजिक परिवेश है कि जिस समाज में, सोसाइटी में आप रहते हैं, उस समाज का स्ट्रक्चर, उस समाज में इंटर लोगों के बीच में इंटरेक्शन कैसा है, लोगों के बीच में जो है संवाद कैसे होता है। कई जगह आपने सुना होगा कि जिस समाज में हिंसा ज़्यादा होता है, जहाँ पे हिंसक वातावरण है, जहाँ पे आ, आ, इस तरह की चीज़ें होती है, अशांति है, हिंसा है, वहाँ के लोग डरे हुए और वहाँ के लोगों की जो मानसिक स्थिति है वो तुलनात्मक रूप से जहाँ जहाँ पे शांति है, सद्भाव है, वहाँ के तुलना में मानसिक स्थिति खराब पाया गया है। तो ये जो सामाजिक परिवेश है, ये भी हमारे स्वास्थ्य पे असर डालता है, प्रभावित करता है हमारे स्वास्थ्य को। तो ये हमने बताया आपको आधुनिक चिकित्सा विज्ञान में ये सारी चीज़ें बताई गई है स्वास्थ्य को प्रभावित करने के कारक। आयुर्वेद के अनुसार रोग क्या है? आयुर्वेद में कहा गया है रोगस्य दोष वैषम्यम, दोष की विषमता। जो हमने अभी वात पित्त कफ है, ज्यादातर रोग, अधिकांश रोग जो है वात पित्त और कफ की विषमता के कारण होता है, ऐसा आयुर्वेद में कहा गया है कि रोगस्य दोष वैषम्यम, वात पित्त कफ की विषमता, असंतुलन होना, या अग्नि का अग्नि तत्व है या धातु है, ये सब असंतुलित हो जाना, ये भी रोग का कारण है। मानसिक रोग जो हमारी इंद्रियों में विक्षेप होना, विक्षोभ होना, मन में विक्षोभ होना, ये मानसिक रोग का कारण है, जो हम लोग जानते हैं anxiety disorder, depression, major depressive disorders है, स्ट्रेस है, ये सब क्या है, मन में विक्षोभ ही होता है, हमारे मन की शांति, मन का जो संतुलन है ये बिगड़ जाता है, तो ये मानसिक रोग है। हमने योग के परिप्रेक्ष्य में बताया ही था कि योग के परिप्रेक्ष्य में अगर देखें तो रोग का कारण, रोग क्या है, महर्षि पतंजलि आ, के परिप्रेक्ष्य में अगर बात करें पातंजलि योग सूत्र के परिप्रेक्ष्य में, तो चित्त में जितनी मात्रा में वृत्तियां होगी, अशुद्धियां होगी, मल होगा, विक्षेप होगा, वो व्यक्ति उतना ही अस्वस्थ होगा। जिस व्यक्ति के चित्त जितने शुद्ध होंगे, उत्तरोत्तर शुद्ध होते जाएंगे, उसके स्वास्थ्य का स्तर उतना ही ऊंचा होता जाएगा, उतना ही अच्छा होता जाएगा। तो चित्त की निर्मलता, चित्त की शुद्धि जो है ये स्वस्थ अवस्था है, और चित्त की अशुद्धि जो है ये रोग की अवस्था है, ऐसा हम कह सकते हैं पातंजलि योग सूत्र में। हालांकि ऐसा वहां पे नहीं कहा गया है, लेकिन हम इस तरह से इसका विश्लेषण अपने आधार पे किया जा सकता है। जो अंतराय है ये ये तो बाधा है ही, इसमें रोग को बाधा ही कहा गया है। स्वास्थ्य के लिए योग मार्ग में रोग को एक बाधक माना गया है, बाधक तत्व माना गया है।
उसी तरह से हठ योग में हमने बताया था आपको कि जो हमारी आ, नाड़ी है, अगर ये मलयुक्त है, शुद्ध अशुद्ध है, तो भी ये रोग का कारण होगा। प्राण में रुकावट आएगा, प्राण के संचार में रुकावट आएगा, तो ये रोग का कारण बनेगा। उसी तरह से जो चक्र है ये डॉर्मेंट हो होता है, जिसका सुप्त अवस्था में होता है, जागृत नहीं होगा, तो ये भी सामर्थ्य कम सामर्थ्य होगा। व्यक्ति की जो पोटेंसी है, पोटेंशियल है, वो कम होगा। कुंडलिनी शक्ति जो है ये हमारे समस्त अस्तित्व का ऊर्जा का केंद्र होता है। कुंडलिनी कुंडलिनी जागृत होने से व्यक्ति समग्र स्वास्थ्य की ओर समग्र स्वस्थ होता है। तो हठ योग के अनुसार हमारी प्राण संचार में प्राण के में बाधा आना, प्राण के संचार में बाधा आना, नाड़ियों में मल हो, मल का इकट्ठा होना, ये सभी रोग का कारण माना जा सकता है। ज्योतिष के अनुसार जो है ग्रह नक्षत्र का प्रतिकूल हो जाना, दशा जो ग्रह नक्षत्र की दशा है, स्टेट है, वो प्रतिकूल है। और पंचतत्व पंच महाभूत जो है ये विकृत हो गया है, ये सब रोग के कारण माने गए हैं। तो इस तरह से आप अपने एग्जाम में बता सकते हैं स्वास्थ्य और रोग की अवधारणा और अलग-अलग जो ज्ञान विज्ञान के पक्ष हैं, अलग-अलग ज्ञान विज्ञान की जो धाराएँ हैं, उसके परिप्रेक्ष्य में आप इस तरह से आधुनिक चिकित्सा विज्ञान के अनुसार स्वास्थ्य क्या है, आयुर्वेद के अनुसार, योग के अनुसार, इस तरह से उसी तरह रोग, तो इस तरह से आप स्वास्थ्य और, और, और रोग के विषय में आ, अपने एग्जाम, अपने परीक्षा में आप नोट्स बना के उसका आंसर, उसका उत्तर कर सकते हैं। तो मुझे आशा है कि आप लोगों को ये टॉपिक समझ में आया होगा, कुछ हद तक क्लियर स्पष्ट हो गया होगा ये टॉपिक, स्वास्थ्य और रोग की अवधारणा और समग्र स्वास्थ्य की अवधारणा।